नमस्कार दोस्तों में वाइविधिक दोक्टर मुकुल शर्मा दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं कि बहुत तरह लोगों को यह समस्या है कि अगर वो एक बार सेक्स कर लेते हैं तो उनका दुबारा खड़ा ही नहीं होता है खड़ा होता है दो दस गंटे लग जाते हैं या दो दो तीन तीन चार चार दिन बाद वापिस हमको मूड बनता है तो इस समेश्या का निवारान के लिए में एक आपको घ्रेल मुस्का बताने जा रहा हूं बहुत अच्छा है गर पर अराम से बना सकते हो कोई दी कर नहीं है इसलिए इस वीडियो बन तक देके हैं वीडियो अच्छी लगे तो चैनल सब्सक्राइब कर लिए जिसे नेक्स वीडियो ऐसी ही रिलेटेद अच्छी ची आपको मिल जाएं और अगर आपको कुछ प्रमानेंट सोलुसें चाहिए तो आपको कोल करकर टीट्मेंट पिले सकते हैं दोस्तों बात करेंगे आज कि जिनका बिल्कुल खड़ा नहीं होता है या अगर एक बर खड़ा होता है उसके बाद आपको चार चार पांच पांच दिन लग जाते हैं तो उस पे क्या आपको करना है पहले परहेज परहेज की बात हैंगे फिर आपको दवाया बताऊंगा जो दवाया नहीं अगर आपको इनसा करते हो वो नहीं करना है अगर आप कोई तली बुनी चीजे खाते हो जादा मातरा में मार्केट के फास्ट फूड काते हो जंग फूड खाते हो तो यह आपको बिल्कुल यूज करते हैं तो आपको नहीं करना है, लाइफ में एक बार के लिए स्वय भीन आप निका ली दो, क्योंकि टेस्ट और स्टोर्ण लेवल वह आपको कम करता है, ओके, आगे बात करते हैं कि आपको घर का क्या क्या खा सकते हो, इसमें दही, दूद, च्खाए, यह खा सकते ह इनमें आपको कोई परेज नहीं है, अगर आप पचार खाते हो तो वो नहीं खाना है, निम्बो आप नूर्मली कभी कब अगर खा सकते हो गटी चीजों में, इमली नहीं खानी है, इस चीज का भी आपको त्यान रखना है, अब बात करते हैं आपन नुष्खे के बारे, ने कुछ दिनों का बता रहाँ आप इसको मातवर बढ़ा कर भी ले सकते हैm, 100 G कशे लिए अच्छी तरह करना है ईसमें आपको 20 gram dot hij 20 gram ilaiji अच्छी तरह का निश्राण ब्दादम से 15 St. polyty 100 gram इसमें 100 g powder मिश्राण निश्राण और 100 gram ही इसमें आपको पोह।दर मिक्स करना है यह चार अश्री तरह को मिक्स करना है और खाना कैसे है, वो हम बता देता हूं, सुबह शाम आदा आदा चमच, सहथ के साथ आपको चाटना है और उपर से दूद पिलेना है, यह नोर्मल सी चीज है यह आप आराम से कर सकते हो, मातर में बता दी, खाना काने के आदी गंटे पाद लेने हैं, दूद के साथ लेनी है और सहथ के साथ दवाए उसको मिक्स करें, आपको चाट के उपर से तूद पिना है, कोई आपको साइडवेक्ट नी होगा, इसकी लोग बहुत सोचते हैं, कोई साइडवेक्ट नी है, सिर्फ फायदे फायदे हैं, गर्मी नहीं करेगा, यह भी आदा ना सोचों कि गर्मी क करेगा, मिनने ही करेगा, मातरा है उससाब से मैंने आपको बताईए, अगर सर्दी में खाओगे तो उसको एक समझ कर लेना, और यह आप कुछ दिन भी खाओगे तो आपको अच्छे रिजल्ट मिलने लग जाएगे, ऐसा नहीं कि आप एक दो दिन में रिजल्ट चाहिए, यह थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन हाँ, अच्छे रिजल्ट आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा, फायदा क्या होगा, एक बार करने के बाद दुबारा नहीं होता है, रियक्शन नहीं होता है, मन नहीं करता है, उसमें आपको बहुत जादा इसमें फायदा मिलेगा, ओके दोस्तों यह वीडियो बहुत काम किये है लोगों के लिए बहुत सचती चीज बताइए मैंने आपको तो इस वीडियो को शेयर कर दीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लेजीगा और अगर आपको कुछ और जान करें चाहिए तो आपमेंजे कमेंट कर सकते हैं नई कि विडियो और शेली मिल्दे और नामस्छर।